Hello guys, welcome back to my YouTube channel. आज हम पढ़ रहे हैं साइकेट्रिक सब्जेक्ट, जिसके अंदर हमने पिछले वीडियो के अंदर पढ़ा था आपका जजमेंट और इंसाइट के बारे में। उसके बाद जो नेक्स्ट डिसऑर्डर्स आपके शुरू होते हैं वो सेक्सुअल डिसऑर्डर रहते हैं। तो सेक्सुअल डिसऑर्डर पढ़ने से पहले हम पढ़ लेते हैं सेक्सुअल बिहेवियर क्या होता है आपका। तो देखिए सेक्सुअल बिहेवियर क्या होता है आपका, these are influenced by person sexual orientation. ठीक है, जो भी सेक्सुअल बिहेवियर है वो आपका किस वजह से इन्फ्लुएंस होता है आपका सेक्सुअल ओरिएंटेशन से रिलेटेड। तो अब हमें इस लाइन के अंदर जो चीज़ समझने की जरूरत है वो रहेगा आपका सेक्सुअल ओरिएंटेशन, कि ये क्या होता है जिसकी वजह से हमारा इन्फ्लुएंस होता है सेक्सुअल बिहेवियर। तो देखिए सेक्सुअल ओरिएंटेशन क्या होता है, इसका मतलब होता है डिग्री ऑफ इमोशनल और फिजिकल अट्रैक्शन। ओरिएंटेशन का मतलब यहाँ पे क्या रहेगा सेक्सुअल ओरिएंटेशन का, कि किस डिग्री तक आप अट्रैक्ट होते हो, ठीक है, इमोशनली और फिजिकली। डिग्री ऑफ इमोशनल और physical attraction to the member of opposite sex, same sex और बोथ सेक्स। ठीक है, यानी आप क्या, या तो अगर आप लड़का हो, ठीक है, तो आप किस डिग्री तक इमोशनली और फिजिकली अट्रैक्ट होते हो अपने अपोजिट सेक्स के, यानी एक फीमेल के, या फिर सेम सेक्स के, बॉय के, या फिर दोनों के, आप इक्वली अट्रैक्ट हो टुवर्ड बॉय एंड गर्ल। ठीक है, तो ये है आपका क्या सेक्सुअल ओरिएंटेशन, कि फिजिकल और इमोशनल अट्रैक्शन आपका क्या रहेगा अपोजिट सेक्स के साथ, सेम सेक्स के साथ या बोथ सेक्स के साथ। ठीक है, इस तीन तरह से हम क्या करते हैं सेक्सुअल ओरिएंटेशन को डिफाइन करते हैं या कैटेगराइज कर सकते हैं। तो अब हम पढ़ते हैं सेक्सुअल जो Disorders रहेंगे हमारे उनके बारे में। तो देखिए सेक्सुअल जो डिसऑर्डर रहेंगे वो आपके रिलेटेड रहेंगे सेक्सुअल फंक्शन से और जेंडर आइडेंटिटी से। ठीक है, तो यानी आपके जो सेक्सुअल ऑर्गन है वो कैसे काम कर रहे हैं, या फिर आपकी जेंडर आइडेंटिटी क्या है, आप मेल हो या फीमेल हो, इससे रिलेटेड ही हमारे Disorders आते हैं psychiatry के अंदर। तो इनको तीन तरह से क्लासीफाई किया गया है। सबसे पहला alteration in the sexual behaviour. ठीक है, क्या आपके सेक्सुअल बिहेवियर के अंदर जब चेंज आ जाए तब कौन से डिसऑर्डर आपको देखने को मिलेंगे, या फिर सेक्सुअल एक्सप्रेशन डिसऑर्डर। ठीक है, आप क्या एक्सप्रेस कर रहे हो या क्या कर पा रहे हो वो वाले डिसऑर्डर, और सेक्सुअल डिसफंक्शन, यानी यहाँ पे आपके जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है वो अच्छे से काम नहीं कर रहे हैं, तो उससे रिलेटेड जो आपके क्या रहेंगे Disorders रहेंगे। तो तीन तरह से क्लासीफाई किया गया है। सबसे पहले शुरू करते हैं हम फर्स्ट वन से, alteration in the sexual behaviour और पैर, या फिर आप इसको क्या बोल सकते हो, पैराफिलियाज आप इसको बोल सकते हो। तो इसके अंदर आप जो डिसऑर्डर पढ़ोगे वो दस रहेंगे। सबसे फर्स्ट हमारा रहेगा अल्ट्रेशन इन सेक्सुअल बिहेवियर और पैराफिलियाज को आप क्या बोलते हो, abnormal behaviour for minimum six month. ठीक है, आप किसी भी चीज़ को डिसऑर्डर तभी बोलोगे जब उसका जो टाइम पीरियड है वो थोड़ा ज़्यादा हो जाए। तो मिनिमम सिक्स मंथ से अगर किसी का सेक्सुअल बिहेवियर अल्टर्ड है या चेंज है, एबनॉर्मली बिहेव है, तब जाके आप क्या बोलोगे कि वो एक सेक्सुअल डिसऑर्डर का शिकार है, या फिर आप उसको पैराफीलिया बोल सकते हो। पैराफीलिया का मतलब क्या है आपका, अल्ट्रेशन इन सेक्सुअल बिहेवियर। तो सबसे फर्स्ट जो चीज़ रहेगी इसके अंदर वो रहेगा एग्जीबिशन ठीक है, इज्म, आप पीछे आपने क्या लगाना है, एग्जीबिशन वर्ड आपने सुना होगा, पीछे बस I S M लगाना है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या होता है, देखिए, person get sexually satisfaction by showing his her genital organ at the public place, ठीक है। इसके अंदर क्या रहेगा, ये जिस भी किसी इंसान को ये दिक्कत होगी तो उसको कैसे सेक्सुअली सेटिस्फेक्शन या फिर ग्रेटिफिकेशन आप बोल सकते हो, इसका ही सिनोनियम है। सेटिस्फेक्शन कैसे मिलेगी, सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन कैसे मिलेगी, अपने जो जेनाइटल ऑर्गन्स हैं उनको पब्लिक प्लेस के अंदर क्या करके शो करके। जैसे इसका नाम है एग्जीबिशन, एग्जीबिशन आपने सुना होगा, साइंस एग्जीबिशन या फिर आपका किसी भी तरीके का एग्जीबिशन जिसके अंदर चीज़ों की प्रदर्शनी की जाती है। तो यहाँ पे ऐसे ही रहेगा, जो भी इस बीमारी से ग्रस्त आदमी या औरत होगा उसको क्या, कैसे सेक्सुअली सेटिस्फेक्शन मिलेगा, अपने जेनिटल ऑर्गन्स को पब्लिक प्लेस के अंदर शो ऑफ करके, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा सेक्सुअल वोविरिज्म। इसके अंदर देखिए क्या होगा, personal person get sexual satisfaction by seeing और ऑब्जर्विंग अदर डिसरोबिंग और रिमूविंग द क्लोथ और engaging in the sexual activity. इसके अंदर क्या रहेगा, जो भी इंसान इस बीमारी से ग्रस्त होगा उसके अंदर उसको कैसे सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन मिलेगा, दूसरों को देख के या ऑब्जर्व करके, ठीक है। देखिए ऐसे लिख रखा है सीइंग और ऑब्जर्विंग द अदर्स, ठीक है, दूसरों को देख के, किस कंडीशन में देख के, डिसरोबिंग, डिसरोबिंग का सिनोनिम आप यहाँ पे लिख सकते हो रिमूविंग, ठीक है, रिमूविंग द क्लोथ्स, ठीक है। अगर आप कोई भी इंसान हो, आप आदमी हो, तो आपको क्या, जब आपके सामने कोई और, ठीक है, या तो सेक्सुअल एक्टिविटी के अंदर एंगेज हो या फिर अपने क्लोथ्स वगैरह रिमूव कर रहे हो, तब उस चीज़ से जब कोई और सेक्सुअल एक्टिविटी में है उस चीज़ को देख के आपको सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन मिल रही है, तो ये कंडीशन होती है आपकी सेक्सुअल वोयरिज्म, ठीक है, इसको आप ये बोलते हो। तो यहाँ पे क्या होगा, दूसरों को देख के एक इंसान को सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन मिलता है। नेक्स्ट हमारा रहेगा पीडोफीलिया। देखिए आप पीड्स पढ़ते हो, पीड सब्जेक्ट्स, तो उसी से यहाँ पे आपका ये आया है। पीडो का मतलब यहाँ पे चाइल्ड से ही रिलेटेड है, फीलिया आपका सेक्सुअल डिसऑर्डर का हमने यहाँ पे पढ़ा था, पैराफीलिया, फीलिया मतलब alteration in the sexual behaviour. तो पीडोफिलिया का मतलब क्या रहेगा, यहाँ पे किसी भी इंसान को person get sexual satisfaction with the sexual activity with the child less than thirteen year, तेरह साल से कम की उम्र के बच्चे के साथ सेक्सुअल एक्टिविटी के अंदर इन्वॉल्व होके इंसान को क्या मिलेगा, सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन मिलेगा। तो ये अगर ऐसी ही बीमारी है तो उसको आप क्या बोलते हो, पीडोफीलिया बोलते हो। नेक्स्ट है आपकी जूफीलिया। जूफीलिया आप किसके लिए यूज करते हो, जू आप एनिमल्स के लिए यूज करते हो। तो यहाँ पे इंसान को सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन कैसे मिलेगा, विद द एनिमल्स, ठीक है ना, किसी इंसान के साथ, किसके साथ, एनिमल्स के साथ। यहाँ पे क्या है, बच्चों के साथ सेक्सुअल एक्टिविटी करके सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन मिलता है। तो ये सारी ही कंडीशन क्या है आपकी एबनॉर्मल बिहेवियर है। हालांकि ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर किसी को ऐसा हो रहा है तो ये सारे के सारे ही क्या है आपके एबनॉर्मल बिहेवियर शो कर रहे हैं और सेक्सुअल डिसऑर्डर की उसके अंदर आप इनको कैटेगराइज करोगे। नेक्स्ट है आपकी टाइप सेक्सुअल मेजो मेजोज्म। इसका मतलब क्या है, देखिए अब M A S O C H I S M, इसके अंदर क्या होता है, person get sexual satisfaction That involve by receiving pain. यहाँ पे इंसान को सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन कैसे मिलेगा, पेन लेके, ठीक है, रिसीव करके पेन, ठीक है। सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन कैसे मिलेगा, जब इंसान को पेन मिलेगा तभी उसको सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन मिलेगा। और इसके जस्ट अपोजिट है आपका यहाँ पे सेक्सुअल सेडिज्म, ठीक है। ये क्या था आपका, मैं पीछे वाला जो था वो था हमारा सेक्सुअल मैजोसिज्म। यहाँ पे इंसान क्या है, पेन रिसीव करके खुश हो रहा था। सेक्सुअल सेडिज्म में क्या होगा, person get sexual satisfaction by giving the pain, ठीक है, अपने पार्टनर को पेन दे के यहाँ पे इंसान को क्या होगा, सेक्स मतलब ये सेटिस्फेक्शन मिलेगा। और पीछे जो हमने पढ़ा था उसके अंदर क्या था कि उसको अपने पार्टनर से पेन लेके खुशी मिलेगी, और यहाँ पे क्या है, अपने पार्टनर को पेन दे के खुशी मिलेगी। यहाँ पे रिसीविंग वर्ड यूज करना और यहाँ पे गिविंग, ठीक है। सेक्सुअल सेडिज्म के अंदर क्या रहेगा, sexual satisfaction by giving the pain to his her partner. Next है आपका फ्रोट्रिज्म। नेक्स्ट जो हमारी टाइप है that is frotteurism. Person get sexual satisfaction by touching, rubbing without the consent of other person, ठीक है। फ्रोट्रिज्म, यहाँ पे आर वर्ड आ गया तो उससे आप याद रखिएगा इसको, क्योंकि ये दो आगे सेम सेम से हैं आपके, थोड़े इनके अंदर थोड़ा याद करने के लिए आप कैसे कर सकते हो। फ्रोट्रिज्म क्या होता है, जब बिना दूसरे इंसान के कंसेंट के, विदाउट कंसेंट यहाँ पे मैंने लिख रखा है, तो विदाउट कंसेंट, ठीक है, सामने वाले बंदे के कंसेंट के बगैर आप उसको टच कर रहे हो या उसकी बॉडी पर रब कर रहे हो, ऐसा करके किसी इंसान को अगर सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन मिलता है तो उसको आप क्या बोलते हो, फ्रोटरिज्म बोलते हो। और ये कंडीशन आपको ज़्यादातर बसेस के अंदर या मेट्रोज के अंदर या ट्रेन के अंदर देखने को मिलती है, जब भीड़ होती है और लोग उस भीड़ का फ़ायदा उठाते हैं, दूसरे इंसान को बिना उसकी मर्जी के छूते हैं या रब करते हैं। ऐसी कंडीशंस हमें पब्लिक प्लेसेस पे देखने को मिल ही जाती हैं। तो जो भी इंसान ऐसा करता है तो उसको सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन मिलता है दूसरे को बिना उसकी मर्जी के छूने में और रब करने में। नेक्स्ट है आपका फेटिसिज्म। फेटिसिज्म के अंदर क्या होता है, using the non living object for sexual gratification या सेटिस्फेक्शन। यहाँ पे इंसान को नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स के साथ क्या मिलता है, सेटिस्फेक्शन मिलता है फेटिज्म के अंदर। नेक्स्ट जो टाइप है हमारी वो रहेगी ट्रांसवेसी, ट्रांसवेटिसिज्म। इसके अंदर क्या रहेगा, देखिए, person get sexual satisfaction by wearing cloth undergarment of opposite sex. यहाँ पे जो सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन है वो कैसे मिलेगा, आप अगर आप लड़का हो तो आपको अपोजिट सेक्स आपके क्या हुआ, लड़की हुआ, तो लड़की के जो अंडरगारमेंट्स हैं या उसके क्लोथ्स हैं उनको छूने से या उनको पहनने से क्या मिले, जब सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन मिले तो उसको आप क्या बोलते हो, ट्रांस वैसी वेस्टिज्म बोलते हो, ठीक है, ट्रांसवेस्टिज्म इसको आप बोलोगे। नेक्स्ट है आपका ट्रांस ट्रांससेक्सुअलिज्म। इसको आप क्या बोलोगे, देखिए, feeling that one gender is inappropriate and desire to acquire sexual characteristics of opposite gender. इसके अंदर रहेगा, इसके अंदर किसी का जेंडर, ठीक है, दैट इसके अंदर देखिए हम पढ़ रहे थे, इसके अंदर क्या फील होगा, जो भी हमारा पेशेंट है उसको कैसा फील होगा, feeling that feeling that one's gender is inappropriate. उसको ऐसा लगेगा जो भी जेंडर का वो है, वो लड़की है तो उसको लगेगा कि जो मेरा जेंडर है यानी मेरे को लड़का लड़की नहीं होना चाहिए था। And desire to acquire the sexual characteristics of opposite gender, ठीक है। तो अगर मान लीजिए हम फर्स्ट कंडीशन लेते हैं कि एक लड़की है, ठीक है, उसको लगता है कि वो लड़की नहीं है अंदर से, ठीक है, तो उसकी इच्छा रहेगी कि वो दूसरे जो अपोजिट जो जेंडर है उसकी सेक्सुअल करेक्टरिस्टिक्स उसके अंदर आए, यानी वो लड़का बनना चाहती है, ठीक है। वैसे तो उसके जो ऑर्गन्स हैं वो सब कुछ क्या है, लड़की के हैं, लेकिन उसको उसमें जो फील आ रही है वो इनअप्रोप्रिएट वाली आ रही है कि नहीं मैं लड़की नहीं हूँ, मुझे लड़की जैसा कुछ फील ही नहीं होता है, मेरे को क्या होना चाहिए था, लड़का होना चाहिए था। और उसी की तरह वो अपनी जो सेक्सुअल करेक्टरिस्टिक्स हैं लड़कों की तरह ही वो एक्वायर करने की कोशिश करेगी। तो उसके मतलब ऐसी अगर कोई हरकत करता है इंसान तो इसका मतलब क्या है, उसको आ, ऐसे उसको सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन मिलती है जब वो अपोजिट जेंडर की सेक्सुअल करेक्टरिस्टिक्स को एक्वायर करने की डिज़ायर रखे। तो ये हमारी कुछ टाइप्स थी अल्टरेशन इन सेक्सुअल बिहेवियर की, ठीक है, जिसके अंदर हमने क्या क्या पढ़ा है। देखिए आपका एग्जीबिशन पढ़ा, जिसके अंदर क्या होगा, पब्लिक प्लेस पे अपने जेनिटल ऑर्गन को शो ऑफ करने से सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन मिलती है। सेक्सुअल वॉयरिज्म के अंदर क्या था आपका, किसी और लोगों को कपड़े उतारते हुए देखना या फिर सेक्सुअल एक्टिविटी के अंदर एंगेज देखने से खुशी मिलती है। पीडोफिलिया यानी सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन मिलता है बच्चों के साथ सेक्सुअल एक्टिविटी के अंदर एंगेज होने में, और कितना लेस देन थर्टीन ईयर एज से कम के बच्चों के अंदर। जूफिलिया के अंदर क्या था, सेक्सुअल एक्टिविटी एनिमल्स के साथ। सेक्सुअल मेजोसिज्म क्या था, इसके अंदर पर्सन को या पेशेंट को पेन रिसीव करने में खुशी मिलती है। और सेक्सुअल सेडिज्म में क्या होता है, अपने पार्टनर को पेन देने में खुशी मिलती है। फ्रोटरिज्म में क्या होता है, बिना कंसेंट के दूसरे इंसान को छूना और रब करने से सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन मिलता है। फेटिज्म में क्या है, नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स को यूज करते हैं सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन के लिए। ट्रांसवेसिटिज्म के अंदर क्या था, दूसरे सेक्स के या दूसरे जेंडर के आ, क्या करते हैं यहाँ पे क्लोथ्स और अंडरगारमेंट को वियर करके सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन गेन करते हैं। और ट्रांससेक्सुअलिज्म के अंदर क्या था, यहाँ पे लगता है इंसान को कि जो मैं हूँ वो इनअप्रोप्रिएट हूँ, मुझे दूसरे जो हम अपोजिट जेंडर है उसके जैसा होना चाहिए था या उसके जैसी बॉडी मेरी होनी चाहिए थी। तो ये टाइप्स हमने यहाँ पे पढ़ी हैं। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम बाकी को कंटिन्यू करेंगे, जिसके अंदर हम सेक्सुअल एक्सप्रेशन डिसऑर्डर्स और सेक्सुअल डिसफंक्शन के बारे में पढ़ेंगे। आई होप आपको ये टर्म्स क्लियर हुई होंगी। सो थैंक यू गाइज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर नेक्स्ट टॉपिक के साथ।